हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट वेलकम हमारे एक नेक्स्ट टॉपिक में, हॉट टॉपिक। और हमारा जो हॉट टॉपिक है आज का, उसका नाम है financial services institution bureau. Financial services institution bureau bureau. दोस्तों ये मैं आपको बता दूं, इस पूरे साल भर में आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि एक बड़ा ड्रास्टिक चेंज हुआ है। दोस्तों हमको मालूम, मालूम होगा मेरे ख्याल से कि हमारे देश में जो सरकारी बैंक्स हैं और सरकारी इंश्योरेंस कंपनी है और ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, मतलब नाबार्ड अबार्ड ये सब, ठीक, इनका अब इनके जो, जो टॉप लेवल के मैनेजमेंट हैं, इनको अपॉइंट कौन करता था? Bank board bureau, है ना। तो bank board bureau is responsible body. इसका काम था टॉप लेवल के मैनेजमेंट हायर करना फॉर द सरकारी Bank, फॉर द सरकारी इंश्योरेंस कंपनी एंड सरकारी ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। अभी क्या हुआ दोस्तों, हमारी भारत सरकार ने फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो को ला दिया है टू रिप्लेस, रिप्लेस करने के लिए bank board bureau, यानी अब bank board bureau रिप्लेस हो रहा है, ठीक, और फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो आ रहा है। क्या है पूरा मुद्दा गाइस, आइए आपको दिखाते हैं, बने रहे हमारे साथ। ये टॉपिक काफी अच्छा है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। देखिए वाई न्यूज, ठीक है। तो the cabinet appointment committee ACC, the cabinet appointment committee has pass a government resolution to establish the Financial Services Institution Bureau, ठीक है, in replace of the Bank Board Bureau, ठीक। तो अब द कैबिनेट अपॉइंटमेंट कमेटी ने एक रेजोल्यूशन पास कर दिया, रेजोल्यूशन कि हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग bank board bureau को रिप्लेस करेंगे और फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो को लॉन्च करेंगे, ठीक है। तो फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो हमारे देश में एक बॉडी स्टैब्लिश हो रही है, ये bank board bureau को रिप्लेस कर देगी, ठीक है। The new framework was proposed by the department of finance, ministry of finance. ये जो नया फ्रेमवर्क है ये कौन लेकर आया है? Department of finance under the ministry of finance. यानी कहने का मतलब कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस चाहती है ऐसा हो। ऐसा क्यों हो हम बात करेंगे आपसे, लेकिन थोड़ा जान लें और बातें सुन लें। देखिए दोस्तों, तो what is the financial services institution bureau, ये क्या है दोस्तों? तो ये सिंपल सी बात है, जो काम bank board bureau का था अब वही काम ये करेंगे। देखो ना, the financial services institutions bureau, ठीक, will select the chief of the public sector bank as well as public sector insurance companies. तो यानी कि अब जो ये फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो है, ये हमारे देश में सरकारी Bank एज वेल एज सरकारी इंश्योरेंस कंपनी के चीफ को सेलेक्ट करेगी, ठीक है। इतना क्लियर है हमको दोस्तों। अब देखो, तो फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो की बात करें, will be the single entity.
for making recommendation for the same है दोस्तों यार, मतलब इसी लाइन को यहाँ एलिबरेट कर दिया गया है। ये सिंगल बॉडी होगी, ये सिंगल बॉडी होगी जो हमारे देश के सरकारी Bank, सरकारी इंश्योरेंस कंपनी, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, इन सब के जो टॉप लेवल के मैनेजमेंट होते हैं, लाइक डायरेक्टर्स की हम बात कर लें, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की बात कर लें, सीईओ की बात कर लें, एमडी की बात कर लें, इन सबको अपॉइंट ही करेगा हमारा कौन? फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो करेगा। वही सेम चीज है, ठीक। तो एफएसआईबी क्या है वो हमने पढ़ लिया, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। देखिए यहाँ पे चेयरमैन ऑफ एसआईबी कौन होगा? तो चूँकि bank board bureau को इसका एक एक्सपीरियंस है, तो bank board bureau के जो चीफ हैं, चेयरमैन है भानु प्रताप शर्मा, उन्हीं को पहला चेयरमैन अपॉइंट किया जा रहा है किसका? एफएसआईबी का, ठीक है। देखिए तो भानु प्रताप शर्मा यही पहले इनिशियल चेयरपर्सन होंगे एफएसआईबी के फॉर द टू ईयर, दो साल के लिए, क्योंकि Bhanu Pratap Sharma already bank board bureau में थे तो इनको एक्सपीरियंस भी है, तो अच्छी बात भी हमारी, ठीक है, याद हमें क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अब ये bank board bureau क्या है गाइस, देखिए 2014 में हमारे देश में कमेटी बनी थी, PJ Naik committee. PJ Naik committee ने अपने कुछ रिकमेंडेशन दिए थे, उनमें से एक रिकमेंडेशन ये था कि सरकारी बैंकों के गवर्नेंस में चेंजेस होने चाहिए। मतलब जो इंसान लायक है उसी इंसान को सरकारी बैंकों में एमडी या सीईओ या हेड बनाना चाहिए। भले आपको ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन उठाओ आप कहीं से, मतलब कहीं और से भी लेकर आओ, कहीं बाहर से आप हायर करो, मैटर नहीं करता, आपको सरकारी बैंकों का गवर्नेंस सुधारना पड़ेगा। तो 14 में इस कमेटी के रिकमेंडेशन आए थे, तो 2016 में फाइनली हमारी सरकार ने 16 में अप्रूव कर दिया bank board bureau को बनाने का, ठीक है दोस्तों। देखिए bank board bureau, तो bank sorry bank board bureau, ठीक है, तो bank board bureau को बनाया गया ताकि हमारे देश में जो सरकारी Bank है as well as all India financial institution, NABARD, SIDBI, Exim bank, ये सब, इन सब के जो टॉप लेवल के एम्प्लॉय हैं मैनेजमेंट, उनको bank board bureau हायर करेगा, ठीक। तो पहले हमारे देश में दोस्तों क्या था, सरकारी बैंकों के लिए और ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए इसको बनाया गया था। फिर क्या हुआ दोस्तों, फिर क्या हुआ, देखिए इश्यूज क्या, सुनिए फिर क्या हुआ। तो हमारी सरकार ने सोचा कि why only government bank, why not insurance companies. तो सरकार चाहती थी कि bank board bureau ही हमारे देश में सरकारी इंश्योरेंस कंपनी के जो हेड हैं उनको अपॉइंट करें, उनको मतलब सेलेक्ट करें, और ऐसा हुआ भी। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में 2020 में हमारे देश में दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या बोला, दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि bank board bureau केवल और केवल बनाई गई है for the bank and for the financial institution, तो इंश्योरेंस कंपनी के लिए कॉम्पिटेंट बॉडी नहीं है। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने अपने डिसीजन में मना कर दिया कि bank board bureau के पास कोई पावर नहीं। हमारे देश में दोस्तों एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी ये पता है वो बिना डायरेक्टर के काम कर रही है, है ही नहीं कोई उसके पास, क्योंकि दिल्ली हाई कोर्ट ने बीच में मना कर दिया, सरकार अभी सोची क्या करें। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या बोला कि bank board bureau only for the bank and for the all India financial institution, insurance के लिए नहीं। तो इनके मना करने के बाद सरकार क्या सोच रही थी कि हम दो बॉडी नहीं बनाएँगे, तो इन्होंने प्रॉपर अब रूल्स का रेगुलेशन लगा दिया है और बना दिया क्या, बना दिया है हमारे देश में फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो। यानी स्टार्टिंग से ही, स्टार्टिंग से ही यहां पर bank board bureau नहीं है, यहां पर लिखा है फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन, मतलब जो भी फाइनेंशियल सर्विस है सरकार के, चाहे वो Bank चाहे वो इंश्योरेंस, सबके लिए उत्तरदायी यही बॉडी रहेगी। तो ये मेन रीजन था कि वाई गवर्नमेंट इसे लॉन्च कर रही है। ये ड्रास्टिक चेंज है गाइस, और मैं फिर से वही बोल रहा हूं कि आपके जो एग्जाम भविष्य में आने वाले हैं, आप पूरे एग्जाम में देखोगे इसे, तो ध्यान से पढ़ना, आराम से पढ़ना, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आने ही आने, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं गाइस। तो ये मेरी प्रोफाइल है Unacademy पे गाइस, मैं पढ़ाता हूँ, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक। अ, दोस्तों current affairs के एमसीक्यूज में अगर आपको टेस्ट देने डेली, तो हमारी क्लास होती है डेली रात में टेन टेन पी एम पे, और ये क्लास हमारी कब होती है, ये क्लास हमारी कहां पर होती है, Unacademy स्पेशल पे, topic current affairs MCQs daily basis पे रोज, ठीक है। डेट फॉर एग्जांपल आज चार है, तो फोर जुलाई को हमारी क्लास होनी होनी टेन टेन पर, ठीक है। दोस्तों टॉप एजुकेटर्स टॉप बैचेस, तो आईबीपीएस क्लरिकल का नोटिफिकेशन आ चुका है आपके सामने, है ना, और ग्रामीण Bank का है ही है, आगे पीओ का भी आएगा। तो अगर आपको Unacademy ज्वाइन कर, अगर नहीं आप ज्वाइन कर लीजिए, तो Unacademy के टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ने को मिलेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात करूं तो ये मेरी प्रोफाइल है गाइस, ठीक है, और हमारी team Arun sir, Puneet sir, Vishal sir आपको दिखाई पड़ रही है यहाँ पे, है ना। तो हम सब लोग पढ़ाते हैं Unacademy पर, हमारे पेड बैचेस आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ये अभी आपके लिए एक ऑफर भी चल रहा है, ऑफर क्या चल रहा है बताऊंगा मैं आपको। तो हमारे पेड बैच में आपको पूरा सिलेबस, पूरा content, study material, PDF, doubt session सब कुछ मिलता है, ठीक है। इसके अलावा आपको आस्क डाउट अलग से मिलता है। अगर आप अपने टीचर से क्वेश्चन नहीं पूछ पाए, कुछ डाउट है या बाद में कुछ नए डाउट्स आ गए, तो उस डाउट का स्क्रीनशॉट लीजिए, Unacademy पर जाइए, अपने ऐप पर या वेब पर डाउट एंड सोल्यूशन के ऑप्शन पर जाके आस्क न्यू डाउट पर क्लिक कर दें, तो वहां पर एक विंडो खुल जाएगी जहां पर अपने स्क्रीनशॉट को अपलोड करेंगे, तो Unacademy की तरफ से आपको सोल्यूशन मिलेगा दोस्तों, ठीक है। देखिए Bank एश्योर आपके लिए ऑफर दोस्तों, तो we will help you your journey toward clearing the bank exam and if you are not satisfied with your result the next attempt in honours. मतलब दोस्तों इसका मतलब हम आपको, हम आपको छह से छह, हम आपको छह महीने का क्या दे रहे हैं, एक्सटेंशन दे रहे हैं। अगर आप हमारा Unacademy का Subscription एक साल के लिए या दो साल के लिए परचेस करते हो तो आपको हम छह महीने अलग से देंगे एक्सटेंशन।
लेकिन अलग से मतलब समझिए। अच्छा, ये ऑफर केवल 4 से 8 जुलाई है। हम अलग से क्यों देंगे? हम उन बच्चों को देंगे जो नीडी हैं। देखिए टर्म्स एंड कंडीशन, आपको मिनिमम 300 आवर हमारी क्लास देखनी पड़ेगी प्लस कोर्स, ठीक। Should have attempt 25 live test series, आपको 25 लाइव टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करनी होगी। शुड हैव अटेम्प्टेड 15 सेक्शन टेस्ट, आपको 15 सेक्शन टेस्ट अटेम्प्ट करना पड़ेगा। Only plus subscriptions will be applicable extension plus केवल, ठीक है। And plus and iconic users will get it 6 month, ठीक है। नहीं, प्लस के लिए भी है, आइकॉनिक के लिए भी है, दोनों के लिए, ठीक है। तो ये क्यों, ये कंडीशन में क्यों लगाई है? ताकि आप पढ़ो भी हमारे platform पे, है ना दोस्तों। तो ये सारे पॉइंट हो गए। तो ये 4 से लेके छह, 8 जुलाई तक ही ये, ये है। आपको 6 महीने का एक्सटेंशन और मिल जाएगा हमारे एडमिशन में, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए फीस इतनी है। अगर आप, अगर आप प्लस एडमिशन लेते हो गाइस, प्लस, तो फीस इतनी है आपकी 24 महीने की एट ट्रिपल नाइन और 12 महीने की seven four double nine, seven four double लिखा हुआ है, ठीक है। और हमारा कोड है AVP10, लगाइए, आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा इस पर भी, ठीक है। अगर आप आइकॉनिक परचेस करते हो गाइस तो 24 महीने का है 10499 और 12 महीने का एट ट्रिपल नाइन। हमारा कोड है AVP10 for the 10% sure and short discount दोस्तों, ठीक है। इसे भी देखिएगा, ठीक। तो वीडियो हमारा कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करें, बताएं। और अगर कुछ वीडियो के टॉपिक आप चाहते हैं तो प्लीज हमें कमेंट करें ताकि उस पर हम वीडियो बना सकें आपके लिए, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए। हमारे जो हॉट टॉपिक होते हैं वो आपके एग्जाम के लिए होते हैं, केवल आपको एंटरटेन करना हमारा मकसद नहीं होता है। तो Abhijeet Mishra का कंटेंट थोड़ा सा अलग रहता है, hot topic exam perspective. Thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा।